दोस्तों, आपके बुलंद हौसले दिखा रहे हैं, मिलेगी मंजिल नव वर्ष में, लेकिन क्रोध, अहम और सफलता के नशे से दूरी बनाकर रखना, शनि को अपनी बुद्धि पर हावी ना होने देना, जितना हो सके सबको साथ लेकर चलना। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshitastro Master में। मेरे Tula rashi वाले दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? नव वर्ष की शुरुआत अच्छी तो सब अच्छा, पूरा वर्ष अच्छा बना रहेगा। नव वर्ष 2024 में प्रवेश करते समय की ग्रह गोचरीय स्थिति आपके सामने है, आप स्वयं देख सकते हैं। यह ग्रह गोचरीय स्थिति बहुत शुभ और महत्वपूर्ण बनी हुई है। हर एक ग्रह आपको सहयोग करता हुआ दिखाई दे रहा है। शुभ ग्रहों शुक्र और बुध का धनभाव पर संचार पूरे वर्ष धन के आवागमन में तेजी के संकेत दे रहा है, तो ऊर्जा कारक ग्रहों सूर्य और मंगल का पराक्रम भाव पर संचार पूरे वर्ष यश और पराक्रम में वृद्धि के संकेत दे रहा है। आपका साहस, पराक्रम और आत्मविश्वास मजबूत बना रहेगा। बुलंद हौसलों के साथ आप नव वर्ष में प्रवेश करेंगे। शनि का बुद्धि स्थान पर अपनी बौद्धिक राशि कुंभ में संचार नवीन विचारधारा नई योजना को जन्म देगी। हर किसी को इसका लाभ मिलेगा। कार्य व्यापार में विस्तार के लिए नई योजनाएं बहुत लाभप्रद साबित होंगी। पूरे वर्ष राहु का शत्रु स्थान पर संचार शत्रुओं के छक्के छुड़ाने के लिए तैयार है। शत्रुओं पर विजय सुख का आनंद मिलेगा। जहां तक कि नव वर्ष की शुरुआत में चंद्रमा का भी लाभ पर संचार हर कार्य में लाभ को दिखा रहा है। नव वर्ष में गुरु का राशि परिवर्तन है। 1 मई को गुरुदेव अष्टम भाव में प्रवेश कर विपरीत राजयोग का निर्माण करेंगे। गुरु के संबंध में भी पूरा वर्ष धनदायक बना रहेगा। भोग विलास, लग्जरी लाइफ और भौतिक सुखों के कारक राशि स्वामी शुक्र का धन भाव पर संचार और वह भी अपने अति मित्र ग्रह राजकुमार बुध के साथ युति योग में अत्यधिक उत्तम और धनदायक है। धन में कमी नहीं आने देगा। आने वाले समय को धनदायक, भाग्यवर्धक और महत्वपूर्ण बना देगा। शुक्र और बुध दोनों राजसी ग्रह है। दोनों ग्रहों का शुभ गोचर राजसी ठाट बाट में वृद्धि करेगा। लग्जरी लाइफस्टाइल और धन में वृद्धि के संकेत मिल रहे हैं। पूरे वर्ष में अकस्मात से धन लाभ के योग भी बनते रहेंगे। कीमती आभूषण, जेवरात, हीरे मोती और महंगे रतन वगैरह का कार्य व्यापार करने वाले दोस्तों को भी इस वर्ष विशेष रूप से लाभ मिलने वाला है। अकस्मात से धन लाभ करवाने की रेस में एक मई से गुरुदेव भी जुड़ जाएंगे। वीडियो में इस पर भी चर्चा करेंगे। वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहें। बुद्धि, वाणी और व्यापार के माध्यम से पूरे वर्ष प्रचुर मात्रा में धन लाभ के योग बनेंगे। व्यापारी दोस्तों के लिए भी नव वर्ष विशेष रूप से लाभप्रद रहेगा। धन में वृद्धि करने के लिए शुक्र और बुध का तो साथ मिलेगा। इसके अलावा पूरे वर्ष में आपकी आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाने वाले अन्य ग्रहों की बात करें तो पूरे वर्ष आपकी राशि के लाभ भाव पर कर्मफलदाता शनि देव की दृष्टि पड़ेगी, तो अप्रैल माह तक गुरु की दृष्टि भी पड़ेगी। यह दृष्टियां भी आर्थिक उन्नति, लाभ और सफलता को बल प्रदान करेगी। आपका आर्थिक ग्राफ बेहतर प्रदर्शन करेगा। शनि की दृष्टि ज्यादातर पंगे पैदा करती है, परंतु लाभ भाव एक ऐसा भाव है, इस भाव पर अशुभ प्रभाव भी लाभ प्रदान करता है। आपकी राशि के दंपत्य लाभ और धन भाव पर शनि की दृष्टि पड़ रही है। इनमें से लाभ भाव पर शनि की दृष्टि अधिक लाभदायक रहेगी। आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए आपको अपनी मेहनत, पराक्रम और प्रयासों के साथ साथ बुद्धि बल, ज्ञान, कौशल और सूझबूझ का भी विशेष रूप से लाभ मिलेगा। वैसे भी Tula rashi वाले बहुत सुलझे हुए इंसान होते हैं, क्योंकि आपकी राशि के पंचम भाव बुद्धि स्थान पर बौद्धिक राशि कुंभ पड़ती है, इसलिए कोई भी कार्य करते हैं तो बुद्धि विवेक से सोच विचार कर करते हैं। Tula rashi वाले प्रेमी भी जल्दबाजी में नहीं बल्कि सोच विचार कर प्रेम संबंधों में कदम आगे बढ़ाते हैं। पंचम भाव पर स्थित कुंभ राशि का ही आशीर्वाद है आपको, जो आप शिक्षा और अनुसंधान क्षेत्र में बहुत अच्छा कार्य करते हैं, उच्च पदों पर आसीन होते हैं। दूसरी राशि वाले भी आपसे सलाह और मार्गदर्शन लेना अधिक पसंद करते हैं। आजकल तो वैसे भी कुंभ राशि के स्वामी शनि भी कुंभ राशि अपनी मूल त्रिकोण राशि में संचार कर रहे हैं। नव वर्ष 2024 में पूरे वर्ष शनि की यह स्थिति बनी रहेगी। राशि स्वामी के संचार से कुंभ राशि भी काफी मजबूत स्थिति में रहेगी, जो आपकी बौद्धिक क्षमता में अद्भुत वृद्धि कर रही है। विद्यार्थियों और बौद्धिक क्षेत्रों से जुड़े Tula वाले दोस्तों को विशेष रूप से लाभ मिलने वाला है। तकनीकी शिक्षा से जुड़े विद्यार्थी भी अपने क्षेत्र में बहुत अच्छा कार्य करेंगे। सूझबूझ और तर्क शक्ति में वृद्धि होगी। परंतु बुद्धि स्थान पर जब शनि वक्री अवस्था में संचार करेगा तो आपके स्वभाव में भी काफी परिवर्तन देखने को मिलेगा। क्रोध, जिद और अहम के भाव की अधिकता देखने को मिल सकती है। झगड़ालू किस्म का बना देगा।
30 जून 2024 से लेकर 15 नवंबर 2024 तक शनि वक्री अवस्था में संचार करेगा। इस समय आपको अपने क्रोध, वाणी और व्यवहार पर उचित ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। Tula rashi वाले प्रेमियों के लिए भी पूरा वर्ष अच्छा बना रहेगा, लेकिन शनि के वक्री काल के दौरान वह भी संयम और धैर्य से काम ले। पंचम भाव पर शनि का वक्री अवस्था में संचार पुराने से पुराने प्रेम संबंधों को भी पल भर में नष्ट करने की क्षमता रखता है। इसलिए शनि के वक्री काल के दौरान प्रेमी जन से कम ही मिले तो बेहतर रहेगा। आपकी राशि के पंचम भाव पर नव वर्ष 2024 में शनि अंतिम बार वक्री अवस्था में संचार करेगा, क्योंकि इसके बाद मार्च 2025 में शनि का राशि परिवर्तन हो जाएगा। इसलिए यह वक्री काल अधिक महत्वपूर्ण रहने वाला है। शादीशुदा दोस्तों को भी खास ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। वैसे तो पूरे वर्ष शनि की दंपत्य पर दृष्टि पड़ेगी, जो कुछ ना कुछ वैचारिक मतभेद पैदा करती रहेगी। वक्री काल के दौरान यह दृष्टि अधिक नकारात्मक ऊर्जा पैदा करती है। उस समय यह दृष्टि एक करेला दूसरा नीम चढ़े जैसा कार्य करती है। इसलिए वक्री काल के दौरान प्रेमी, प्रेम जीवन तो शादीशुदा दोस्त दाम्पत्य जीवन के प्रति अधिक सतर्क बने रहें। आर्थिक दृष्टिकोण से नव वर्ष 2024 बेहतरीन रहने वाला है। वर्ष की शुरुआत में दोनों आक्रामक, लड़ाकू, क्रोधी और क्रूर ग्रहों सूर्य और मंगल का पराक्रम भाव पर संचार दिखा रहा है। पूरे वर्ष आपका आत्मविश्वास मजबूत बना रहेगा। वर्ष की शुरुआत में ही आपका अपने प्रति विश्वास, उच्च मनोबल और बुलंद हौसले नव वर्ष में कुछ नया करने और जोखिम लेने के उद्देश्य से बहुत उपयोगी साबित होंगे। साहसी और पराक्रमी ग्रहों के सहयोग से आप नव वर्ष की शुरुआत में ही अपना लक्ष्य स्थापित कर लेंगे तथा उस पर कार्य करना आरंभ कर देंगे। पूरे वर्ष आपकी एकाग्रता अपने लक्ष्यों पर बनी रहेगी। मेहनत के कार्यों में कोई कमी नहीं करेंगे। नव वर्ष में आप कंफर्ट जोन से बाहर आकर मेहनत, पराक्रम और प्रयासों से इतिहास रचेंगे। बाहुबली राहु ने शत्रु स्थान पर मोर्चा संभाला हुआ तथा पूरे वर्ष संभाले रखेगा, इसलिए शत्रुओं की चिंता परेशानी राहु पर छोड़ दें। राहु जिसे तारे उसे कौन मारे। पूरे वर्ष शत्रु आपसे खौफ खाएंगे तथा शत्रुओं पर नियंत्रण बना रहेगा। नव वर्ष में जब आप दुनिया की भागदौड़ और कार्य की अधिकता के कारणवश थकान महसूस करेंगे, तब सुख शांति का अनुभव महसूस करने के लिए आपका झुकाव अध्यात्म और मेडिटेशन वगैरह की ओर भी बढ़ेगा। केतु आपका संबंध ईश्वर से स्थापित कर आंतरिक शक्तियों को बल प्रदान करेगा, परम सुख की अनुभूति करेंगे। वैसे भी 1 मई से केतु पर गुरु की दृष्टि पड़नी शुरू हो जाएगी, जो आपको अध्यात्म के मार्ग पर अग्रसर करेगी। 1 मई 2024 को गुरुदेव राशि परिवर्तन कर अष्टम भाव में प्रवेश कर जाएंगे। अष्टम भाव एक बाधक स्थान है। ज्यादातर ग्रहों का अष्टम भाव पर संचार नकारात्मक ऊर्जा पैदा करता है। लेकिन संचार कर रहा ग्रह खुद दूसरे बाधक स्थान का स्वामी हो जाए तो वह ग्रह विपरीत राजयोग का निर्माण कर विघ्न, बाधा और विपत्तियों का नाश करता है। गुरुदेव आपकी राशि के लिए छठे भाव बाधक स्थान के स्वामी है, इसलिए गुरु का अष्टम भाव बाधक स्थान पर संचार विपरीत राजयोग का निर्माण भी करेगा। लोहा जैसे लोहे को काटता है, ऐसे ही गुरुदेव विघ्न, बाधा और विपत्तियों से छुटकारा दिलाएंगे। नकारात्मक परिणाम से कहीं अधिक सकारात्मक परिणाम देखने को मिलेंगे। अष्टम भाव पर गुरु का संचार अकस्मात से धन लाभ के योग भी बनाएगा। पैतृक संपत्ति संबंधी ससुराल पक्ष के माध्यम से, इंश्योरेंस के रूप में, पुराने समय में किए किसी निवेश से या अन्य किसी भी रूप में धन लाभ हो सकता है। संतान के विदेश यात्रा के योग बनेंगे। वह दोस्त जो अपनी संतान को विदेश सेटल करने के लिए प्रयासरत हैं, उन्हें इसका लाभ मिलेगा। ज्योतिष, तंत्र मंत्र, हस्तशास्त्र, वास्तुशास्त्र और अध्यात्म के प्रति झुकाव बढ़ेगा। पहले से ही इनसे संबंधित कोई कार्य करते हैं तो गुरु की स्थिति का विशेष रूप से लाभ मिलेगा। उधर राहु का शत्रु स्थान पर संचार और शत्रु भाव के स्वामी गुरु का अष्टम भाव पर संचार शत्रुओं का अंत करेगा। शत्रुओं की संख्या में कमी आएगी। कुल मिलाकर नव वर्ष में पिछले समय से पेश आ रही परेशानियों से बहुत बड़ी राहत मिलने वाली है। जाते जाते कमेंट बॉक्स में कर्मफलदाता शनिदेव की जय जयकार अवश्य करें। आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।